Hello everyone, good morning, नमस्ते and welcome to my vlog. तो आज के vlog की शुरुआत करते हैं backyard के गार्डन से। आज चिली पिक करेंगे, सब चिलीज, बेल पेपर और स्पाइसी चिली सब पिक करेंगे। बहुत सारी हो गई और बहुत दिनों से पिक करना बाकी है, आप देख सकते हैं। तो थोड़ा सा पिकल बनाऊंगी इसके, थोड़े से अमेरिकन स्टाइल के पिकल बनाऊंगी और थोड़े से फ्रोज़न करूंगी फ्रीज़र में, ताकि विंटर में उसे मैं यूज़ कर सकूं। बच्चे दोनों स्कूल चले गए हैं, breakfast हो गया है और मैं सबसे पहले यहाँ पे ही आ गई क्योंकि चिली पिक करना बहुत ही लंबा प्रोसेस चलता है। धीरे-धीरे से पिक करना पड़ता है और इसकी ब्रांचेस बहुत ही सॉफ्ट होती है, इजीली ब्रेक हो जाती है। और यहाँ पे लॉन्ग चिली, शॉर्ट वाली, spicy, medium spicy, hot, Thai chilli सब अवेलेबल है। और बहुत सारी चिलीज़ आई है, तो मैच्योर हो गई है ना, उसे पिक कर लेना पड़ता है ताकि जो फ्लावर्स आए वो मैच्योर हो आगे। अगर आप मैच्योर हुई चिलीज़ पिक ना करें ना तो फिर दूसरी चिलीज़ इतनी जल्दी नहीं आती। और ये पूरे प्लांट भरे पड़े हुए हैं चिली चिली से। और ये देखिए थाई चिली अच्छी खासी मैच्योर हो गई और इसे जैसे हाथ उठा के बोल रही ना मुझे पिक करो, ऐसा लग रहा था। बहुत स्पाइसी वाली है ये, एक चिली से पूरा आपका सब्जी हो जाए। और ये बेल पेपर्स भी बहुत अच्छे से आने लग गए हैं, तो बहुत सारा बेल पेपर की सब्जी बन रही है। और ये है इंडियन स्टाइल चिली जो मार्केट में मिलती है ना, मीडियम स्पाइसी वाली वो है। तो उसका तो मैं सीड्स रख लूँगी ताकि मैं नेक्स्ट ईयर इसे प्लांट करूँगी। और चिलीज़ का इस टाइम पे थोड़ा सा ड्राई भी कर सकते हो, ड्राई चिली बना सकते हो। लाइक इस चिली को, ग्रीन चिली को कट कर दीजिए और अभी भी टेम्परेचर अच्छा खासा है ना, तो इसका पाउडर बनाने के लिए भी इसे सुखा सकते हो। और अभी रेड चिलीज़ नहीं आनी शुरू हुई, एंड में आएगी रेड चिलीज़, तो मैं उसे भी ड्राई करके पूरे साल के लिए स्टोर कर लूँगी ताकि आप टेम्परिंग के लिए या जहाँ पे ड्राई चिली चाहिए वहाँ पे यूज़ कर सकें। तो मैं एक पॉट लाई थी तो वो पूरा भर गया, तो दूसरा पॉट लेने गई और दूसरा पॉट भी लाई और बहुत सारी चिलीज़ आई थी इस बार तो। तो वो भी पिक करूँगी। और यहाँ पे मेरे धनिया भी बहुत अच्छे से होने शुरू हो गए हैं। और मेरे स्टार्टिंग के व्लॉग्स में मैंने दिखाया था यहाँ पे मेरे धनिया के प्लांट्स से बहुत अच्छे खासे, तो उसके जो सीड्स आए थे ना वो ही यहाँ पे गिरे थे और अपने आप ही यहाँ पे ये ग्रो हो रहे हैं, तो मैं उसे होने दे रही हूँ। धनिया वैसे बहुत ही कॉस्टली हो गए हैं मार्केट में, 50 सेंट से कम प्राइस में नहीं मिलता एक छोटा सा बंच भी। एनीवेज मैं दो पॉट पूरे भर के ले आई और एक घंटे से ज़्यादा लग गया इतना करते करते। अब इसके बाद इसकी प्रोसेस भी करनी पड़ेगी, यहाँ नहीं कि ये ख़त्म होगा यहाँ पे, पर मैं कर लूँगी वो। और थोड़ा सा lunch का प्रिपरेशन भी करूँगी। सुबह मैंने दाल भिगो के रख दी थी जब मैं गार्डन में गई ना उससे पहले, तो दाल भिगो के रखने का फ़ायदा होता है, एक तो cooking टाइम कम हो जाता है तो एनर्जी सेव हो जाता है, और दूसरा दाल खाने से कई लोगों को गैस का प्रॉब्लम हो जाता है, तो आप इस तरह से दाल को सोक करके फिर बनाओ ना तो वो प्रॉब्लम में बहुत राहत मिलती है। और थोड़ी सी गुजराती स्टाइल में बनाऊंगी, मिक्स दाल है फिर भी इसे। तो यहाँ पे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा घी, आधे से एक चम्मच तक डाल सकते हो आप, थोड़ा सा मेथी के दाने डाल दिए और इसे हम करेंगे प्रेशर कुक। बहुत जल्दी हो जाएगा क्योंकि गर्म पानी डाला है मैंने यहाँ पे। थोड़ा सा जाएगा सॉल्ट, एक दो विसल में ये रेडी हो जाएगा। और आज एकदम सिंपल सा गुजराती खाना बना रही हूँ, बच्चे लोगों को एक फुल डिश खिलाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने अनियन कट कर लिया है और जिंजर गार्लिक को भी ग्रेट कर रही हूँ क्योंकि जिंजर गार्लिक की पेस्ट हो गई है ख़त्म और मुझे ये करना है, पर गार्लिक पील करना भी बहुत बड़ा काम होता है। और मेरे पास backyard के जो गार्लिक है ना उसे मुझे पील करना है, तो वो छोटे हैं थोड़े से साइज़ में और अच्छा खासा टाइम लेता है, तो मैं रात को बैठ के अच्छे से पील करूँगी। तो यहाँ पे मैंने अजवाइन डाल के, जिंजर गार्लिक का डाल के ऑयल में थोड़ा सा डाल दिया है यहाँ पे अनियन। अनियन हल्का हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए उसके बाद डालूंगी टिंडोड़ा। ये टिंडोड़ा जब सेल में आया था ना तब मैंने इस तरह से कट करके फ्रीज़र में डाल दिया था, उसी को यूज़ कर रही हूँ। वैसे टिंडोड़ा बहुत ही कॉस्टली मिलता है यहाँ पे, फ्रेश वाले लेने जाओ तो। तो कई बार सेल होता है ना तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा ले आती हूँ और इसे फ्रीज़र में स्टोर कर देती हूँ, एक दो महीने के अंदर इसे यूज़ कर लेती हूँ। वैसे हमारे घर में बहुत ज़्यादा खाया जाता है, मेरे हस्बैंड को टिंडोड़ा बहुत ही पसंद है। यहाँ पे जाएगी मसाले रेगुलर वाले, हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट टिंडोड़ा के हिसाब से। अब हम इसे कुक करना है, लो टू लो मीडियम फ्लेम पे ही रखना है कवर करके, और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। और ये सॉफ्ट हो जाए उसके बाद गरम मसाला डाल देंगे और ये हमारी सब्जी रेडी हो गई, एकदम इजी, सिंपल और टेस्टी। और मैंने चावल भी चढ़ा दिए हैं। आज हस्बैंड गए हैं ऑफिस, वीक में एक ही दिन जाना होता है उनको ऑफिस, और आज कुछ एक्स्ट्रा काम भी है तो वो बहुत जल्दी निकल गए थे। तो मुझे वीर को भी लेने जाना है इसके बाद, और उसके बाद मुझे वेदांत को भी लेने जाना पड़ेगा। तो मैं पूरा लंच बना के जाऊंगी ताकि वीर आए उसको खाना खिलाऊं और उसके तुरंत बाद मुझे जाना पड़ेगा वेदांत को लेने, वीर को साथ में लेके। तो यहाँ पे दाल को मैंने देसी स्टाइल में, सिंपल सी स्टाइल में राई और जीरा का वघार देके बनाया है और इसमें जाएगा थोड़ा सा गुड़। तो आप जब भी दाल बनाओ थोड़ा सा गुड़ डालो ना तो टेस्ट एकदम एनहांस हो जाता है, क्योंकि हम खट्टापन तो डालते हैं टमाटर या फिर नींबू का रस, तो बहुत टेस्टी लगता है। और मैंने दही डाला था बनाने के लिए रात को, वो मैं निकालना भूल गई थी तो मैं अभी निकाल रही हूँ। अब दोपहर हो गया है पर घर में इतनी गर्मी नहीं है, एसी चालू रहता है पूरे दिन, तो बहुत प्रॉब्लम नहीं होती, खट्टा नहीं हो जाता और एकदम अच्छे से जम गया था। थोड़ी देर इसे मैं रख दूँगी फ्रीज़ में ताकि अच्छे से जम लाइक टाइट हो जाए अच्छे से और खट्टा भी ना हो। वीर आ गया था, उसको लेके आ गई थी, उसको खाना पीना खिलाया, मैंने भी खाया और उसके बाद वेदांत को लेने गए। वेदांत के क्लब की मीटिंग थी तो वो देर से आएगा, तो उसका फ़ोन आया था कि आ जाओ आप, तो मैं पहुंच गई और यहाँ पे बैठे-बैठे मैं और वीर राह देख रहे हैं कि कब आएगा वो।
एक्चुअली वीर क्या है ना, बोर हो जाता है कि सुबह साढ़े छः बजे उठे उठता है, फिर 7 बजे स्कूल के लिए निकल जाता है और फिर घर आया और घर आने के बाद भाई के भाई को लेने आना पड़ा इसे यहाँ पे। तो उसे बहुत कंटाला आ रहा था कि मुझे घर से बाहर अब नहीं रहना है, मैं सुबह से तो स्कूल गया था। वैसे बच्चों की बात भी सही होती है ना कि पूरा दिन बाहर रहा और अभी यहाँ पे आके वेट करना पड़ रहा है। और मेरे पास भी कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था क्योंकि वेदांत को लेने आना था। हस्बैंड गए थे ऑफिस आज, वो अभी आए नहीं है, वो अभी ऑफिस से निकले हैं, तो उनको 1 घंटा और लग जाएगा। और घर पे मैं वीर को अकेला नहीं छोड़ सकती, तो मुझे उसे लेके आना पड़ा। और यहाँ आके क्या हुआ ना कि वेदांत ने बोला मैं 5 मिनट में आता हूँ, तो 5 मिनट 5 मिनट करते करते आधा घंटा निकल गया। और हम यहाँ पे बैठे-बैठे देख रहे हैं कुछ टाइम पास करने के लिए कुछ है कि नहीं, कुछ भी नहीं मिल रहा। वैसे स्कूल आवर्स ख़त्म हो गए हैं ना, तो बहुत कम बच्चे हैं यहाँ पे। और अभी वीर मुझे बता रहा था कि वो बड़ा होगा ना तो स्कूल बस में ही घर आएगा, मुझे इस तरह से परेशान नहीं करेगा। Like I am a good boy, भाई is not a good boy. तो यहाँ पे ऑलमोस्ट हमें 40 मिनट्स लग गई और देख रहे थे बाहर अच्छी खासी धूप थी, पर बच्चे लोगों का जो स्पॉट्स में हो उन लोगों का एक्टिविटी चालू ही था, तो हमारा टाइम पास भी हो गया और एकदम अ, स्कूल के पार्किंग में बैठे-बैठे अकेला ना लगे ऐसा भी रहा। वैसे वीर साथ में हो ना तो आपको कहीं भी अकेला ना लगे, इतनी बातें करता है, आप लोगों को सिर्फ हूँ हाँ ही करना पड़ता है, अदरवाइज़ कुछ भी नहीं बोलना, सभी टॉपिक पे वो बात कर सकता है। और अराउंड 4:30 बज गए, हम लोग आए थे 3:55 को यहाँ पे और 4:30 के ऊपर हो गया, अभी 4:45 होने आया है और वेदांत आ रहा है। तो 5 मिनट 5 मिनट करते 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 इतना पौना घंटा जैसा लग गया। तो ऐसे मैं अकेले आती हूँ तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होता, मेरा अपना टाइम पास हो जाता है, पर वीर के साथ आना तो उसे भी थोड़ा एंटरटेनमेंट करना पड़ा मुझे। उसके बाद हम घर पे आ गए और जन्माष्टमी पे मैं कुछ भी नहीं कर पाई थी इस बार, कुछ ऐसी सिचुएशन थी है लेडीज़ लोगों की, तो तो मैंने सोचा आज मैं भूख के लिए कुछ लगा दूँ। तो यहाँ पे मैंने घी ले लिया है, घी में मैंने आधा कप लिया है suji. सूजी को अच्छे से रोस्ट करेंगे, हल्की हल्की सी इस तरह से ब्राउन हो जाए तब तक करना है और low to low medium flame पे ही करना है। एक अच्छा सा टेस्टी सा शीरा बनाएंगे आज हम।
थोड़ा सा फ्रूट्स के फ्लेवर वाला। तो ये रोस्ट हो गया है और इसे हम रख देंगे साइड पर। और यहाँ पे मैंने saffron लिया है, saffron saffron के कुछ थ्रेड्स लिए हैं कलर के लिए और फ्लेवर के लिए भी। फ्रेगरेंस भी बहुत अच्छा था। तो इसमें मैंने वन फोर्थ कप जितना गर्मा गर्म पानी डाल के साइड पर रख दिया। अब इसे हम रेसिपी में यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैंने एक से दो टेबल स्पून जितना लिया है घी और उसमें एक कप छोटे छोटे कट किए हुए पाइनएप्पल का जो पार्ट है वो डाल दिया है। पाइनएप्पल का जो हम खाते हैं ना वो बीच वाला पार्ट निकाल देना है और साइड पर भी जो हम यूज़ करते हैं वही पार्ट को छोटे छोटे इस तरह के क्यूब्स कर लिए हैं ताकि कुक होने में आसानी हो जाए। तो हमें इसे अच्छे से घी के अंदर रोस्ट करना है और थोड़ी देर इसे रख इतनी देर करना है ताकि तब तक ये पूरा जो इसका चंक्स है ना वो पूरा सा सॉफ्ट हो जाए, कोई भी हार्ड पार्ट ना रहे, अच्छे से कुक हो जाए इतना। तो थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया है और ऑलमोस्ट कुक हो गया है। अराउंड चार मिनट लगे मुझे इसे कुक करते करते। अब इसमें हम डालेंगे गर्म पानी। तो यहाँ पे पौने दो cup like one and three four cup पानी डाला है मैंने यहाँ पे। थोड़ा सा सॉफ्ट साइड पे बनाऊंगी, आप चाहो तो one and one fourth cup पानी से भी हो जाता है। अब पानी डालने के बाद मिक्स कर लेंगे और इसे हमें पकाना है जब तक अच्छा सा उबाल ना आ जाए। तो उबाल आने के बाद, उबाल आना शुरू होना उसके बाद एक मिनट तक हमें इसे अच्छे से पकाना है ताकि जो भी पार्ट हो, चंक हो पाइनएप्पल के, वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और एक अच्छा सा फ्लेवर वाला पानी रेडी हो जाए हमारा। तो शीरा को हम पाइनएप्पल का फ्लेवर देंगे। और यहाँ पे मैंने हल्का सा कलर भी डाला, कलर optional है, आप स्किप करना चाहो तो स्किप कर सकते हो। तो फ्लेवर वाला पानी रेडी है। तो जो हमने सूजी को रोस्ट करके रखा ना, उसे हल्का सा गर्म कर लेंगे और उसके बाद जो ये पाइनएप्पल वाला पानी है ना वो उसमें डाल देंगे और इसे हम करेंगे कुक। तो ये रेसिपी है ना शीरा की, वो विंटर में बहुत ही टेस्टी लगती है। एकदम गर्मा गर्म एक बाउल में ले लिया तो आपको कुछ खाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। और एक स्वीट का जो क्रेविंग्स आता है और फ्रूट्स वाला फ्लेवर भी आ जाता है। यहाँ पे मैंने saffron water भी डाल दिया है और इसे हम कुक करेंगे। पानी एकदम कम हो जाए उसके बाद हम ये डालेंगे शुगर। शुगर मैंने ऑलमोस्ट सूजी के मेज़रमेंट के हिसाब से डाला है, थोड़ा सा ज़्यादा उससे, सो आधे कप से पौने कप के बीच में डाला है मैंने। आप चाहो तो थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हो। अब हमें इसे पकाना है, शुगर भी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए और थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए तब तक। और यहाँ पे इस स्टेज पे हम डालेंगे एक चम्मच घी ताकि ये एकदम शाइनी सा टेक्सचर आए, कलर लाइक लुक एकदम शाइनी आए और फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगे। घी इस स्टेज पे कब जब भी आप सीरा या हलवा बनाए ना तो डालना ज़रूर। और ऑलमोस्ट रेडी हो गया है तो इस स्टेज पे डालेंगे हम dry fruits. अपनी पसंद के dry fruits डाल सकते हो आप यहाँ पे। कार्डमम पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसे पाइनएप्पल का फ्लेवर दिया है तो कार्डमम का फ्लेवर अच्छा नहीं लगेगा इसके साथ। तो इतना सा ही चीज़ें चाहिए और ये थोड़ा सा सॉफ्ट साइड बना बनाते हैं हमारे घर में। आप चाहो तो थोड़ा हार्ड बनाना चाहो तो इसमें पानी कम कर दीजिए तो परफेक्ट बन जाएगा। तो एकदम विंटर स्पेशल है और भोग में और ऐसी चीज़ों में बहुत ही अच्छा जाता है। एक कृष्णा जी को थोड़ा सा फ्रूट्स वाला फ्लेवर वाला आप भोग लगा सकते हो। और हमारे घर में सबको पसंद भी बहुत है और पाइनएप्पल भी आजकल बहुत ही मिल रहे हैं। तो ये हमारा रेडी हो गया, भोग के लिए लगाया था और घर में सबने बहुत एंजॉय करके खाया भी। तो मस्ट ट्राई रेसिपी है, विंटर में तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है और इजी भी बहुत है।
Mom, look. Now, now you can do this.
Yeah.
Do it.
No, put it here.
We, we, we don't have the light.
Now can you do it, Daddy?
No, not now. We will do upstairs. Hey.
But
Okay, you wanna do it now? Okay, then let's, let's do it.
Turn on the light, switch on the light.
Switch on the light. Okay.
Bye, वो जाओ प्ले करो, बाय हाथे।
Daddy.
बाय वो बाय बाय हाथे प्ले करो।
Okay. So, keyboard
Look, Mom, look, Mom, look.
Not interested Veer.
docking station.
तो हम सब भी घर पे आ गए थे और हस्बैंड भी आ गए। तो आज उनको ऑफिस स्पेशली ऐसी इन चीज़ों के लिए ही गए थे, घर के लिए डेस्कटॉप और सब कुछ लाना बाकी ही था ऑफिस से।
But uh, write a note to me.
Let's go outside.
But read this note.
What is it?
तो सब अपने अपने काम में लगे हैं, वीर और वेदांत अपने में ही लगे हैं। वैसे वेदांत को स्कूल का अच्छा खासा काम होता है, तो बहुत कम टाइम दोनों भाई साथ में रहते हैं जब वीक डेज हो। और हम लोगों का डिनर विनर हो गया, थोड़ा सा किचन क्लीन करना है बाकी था। और हस्बैंड अपना ये सब जो ऑफिस में से एक्सेसरीज लाए घर के लिए वो सब ही ओपन कर रहे थे। तो जैसे मैंने बोला 4 दिन वो घर से काम करता है और एक दिन ही ऑफिस होता है, तो घर पे ही डेस्कटॉप और सब कुछ चीज़ें ऑफिस से ही आती है, लैपटॉप और सब कुछ, तो वो ही आज ले आए थे। जॉब चेंज की थी रिसेंटली ही हस्बैंड ने, तो इसीलिए उनको आज आने में थोड़ी सी देर भी हो गई। तो अभी हमारा आधा पौना घंटा इसी तरह से टाइम पास होगा और वीर का एक लेट डिनर होगा, उसके बाद हम जाएंगे, आज का दिन समाप्त होगा हमारा और vlog को भी यहीं ख़त्म करते हैं। I hope आप लोगों को vlog पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले vlog में, तब तक के।